Hello everyone, welcome to JEE PG series at LearnoHub. मैं हूं अद्रिज और मेरे साथ आप पढ़ रहे हो Physics for JEE only at LearnoHub.com, जहां पे आपको मिलते हैं Physics, Chemistry, मैथमेटिक्स, Biology के सारे लेक्चर्स, सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री। स्टूडेंट्स, हम अगले चैप्टर में पढ़ रहे हैं Thermal Properties of Matter के कंसेप्ट्स। तो इस चैप्टर से जो भी कंसेप्ट है इंपॉर्टेंट उसको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये चैप्टर दो पार्ट्स में किया जाएगा, concept add on 1 and concept add on 2। उसके बाद हम इसके मस्ट प्रैक्टिस क्वेश्चन साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो चैप्टर की शुरुआत करते हैं टॉपिक हीट से, हीट एंड टेम्परेचर। तो पहले हीट को समझते हैं, हीट क्या है, राइट? तो सिंपली हमें पता है क्या, heat is a form of energy which produces a sensation of warm, जो हमें गर्म सेंसेशन होने का एहसास देती है वो उसे हम कहते हैं क्या, हीट। बट क्या इतना ही सिंपल है हीट? नहीं। देखो, कोई भी ऑब्जेक्ट हीटेड हम कब कहते हैं? जब उसके हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं, या फिर जो उसके टेम्परेचर है वो नॉर्मल टेम्परेचर से ज्यादा है। नॉर्मल टेम्परेचर का मतलब रूम टेम्परेचर, राइट? जब उससे ज्यादा है तब हम कहते हैं क्या, ये बॉडी, ये ऑब्जेक्ट हीटेड है, ठीक है। तो एक्चुअल में अगर हम मॉलिक्यूलर, लाइक मॉलिक्यूलर डायमेंशन में जाए तो हम क्या देख सकते हैं कि हर एक ऑब्जेक्ट जो है वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स से बना हुआ है, राइट? तो वैसे ही आ, कोई भी ऑब्जेक्ट छोटे-छोटे पार्टिकल से बना हुआ है और उन सारे पार्टिकल्स कंटिन्यूअसली कुछ एक मोशन में है। कौन सा मोशन है वो, चाहे वो सॉलिड हो, चाहे वो लिक्विड हो, चाहे वो गैस हो, ये मोशन ऑफ द पार्टिकल हर एक ऑब्जेक्ट में हो रही है, हर एक मैटर में हो रही है। क्या है वो मोशन? तो वो तीन तरह के मोशन से बने होते हैं। एक है क्या, ट्रांसलेशनल मोशन, एक है ट्रांसलेशनल मोशन, राइट, कि किधर भी जा सकती ना स्ट्रेट लाइन। एक है क्या, vibrational motion, that is to and fro movement about a mean position, ठीक है, this is the vibrational motion. और एक आ जाती है क्या, रोटेशनल मोशन, कि किसी एक एक्सिस को मेंटेन करके रोटेट कर रही है पार्टिकल, राइट। तो ये सारे मोशंस जो है इसके, इसके वजह से क्या होती है, एक स्पेसिफिक काइनेटिक एनर्जी प्रोड्यूस होती है। मोशन में है तो काइनेटिक एनर्जी प्रोड्यूस होगी, राइट। तो इन सारे काइनेटिक एनर्जीज का सम जो है उसे हम कहते हैं क्या, इंटरनल एनर्जी, राइट। तो ये काइनेटिक एनर्जी जब इंक्रीज होती है तो पूरे ऑब्जेक्ट ये हम कह सकते हैं कि लाइक एक एक पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी थोड़ी थोड़ी इंक्रीज हो रही है। इसका मतलब क्या है, इस ये इंक्रीज कब होती है, जब इस पे टेम्परेचर इसकी बढ़ाई जाती है, तो ये जो मूवमेंट है वो बहुत फास्ट होने लगता है।
राइट। मूवमेंट है जो फास्ट होने लगता है, और इसी का रीजन है कि ये हीट को जनरेट करती है या फिर हमें जो महसूस होता है that is the heat. Okay, heat को हम इंटरनल एनर्जी और इंक्रीज इन इंटरनल एनर्जी भी कहा जाता है। इंटरनल एनर्जी क्या है? That is also the kinetic energy और टोटल थर्मल एनर्जी। सिंपली अगर मैं कहूँ थर्मल एनर्जी और थर्मल काइनेटिक एनर्जी, कुछ भी आप लिखो, ये क्या है? Kinetic energy of translational, kinetic energy of rotational and kinetic energy of sorry vibration. ठीक है, समझ में आ गई बात। तो इससे क्या कहा जाता है क्या? थर्मल काइनेटिक एनर्जी और टोटल इंटरनल एनर्जी। इंटरनल एनर्जी समझ में आ गया। अब देखो हीट है तो इसे हम मेजर कैसे करेंगे? तो हीट को हम मेजर करते हैं कैलोरी से। कैलोरी इसकी यूनिट होती है, बट इसकी जो एसआई यूनिट होती है, एसआई यूनिट वो क्या है? उसे हम जूल में लिखते हैं। किसमें लिखते हैं? जूल में। ठीक है, तो 1 कैलोरी जिसे सी एल भी कहा जाए इक्वल्स टू 4.186 जूल। ठीक है, 4.186 जूल हम लिखते हैं। ओके, तो यहाँ पे समझ में आ गई बात कि हीट क्या होती है। ठीक है, अब जब मैं बात कर रहा हूं कि हीट और टेम्परेचर रिलेटेड, मतलब अगर टेम्परेचर में बढ़ाऊं, जो अगर टेम्परेचर में बढ़ाऊं तो इसमें हीट जो है वो ज्यादा होगी। ठीक है, तो ये जो हीट है ये ट्रांसफर भी हो सकती है एक ऑब्जेक्ट से दूसरे ऑब्जेक्ट में। मतलब एक बॉडी है जो कि हीटेड है, दूसरी बॉडी जो कि हीटेड नहीं है, तो इन दोनों के बीच में ट्रांसफर होगा क्या? हीट का। अब ये कब पॉसिबल है? जब टेम्परेचर क्या जो इन दोनों का टेम्परेचर अगर अलग-अलग है, राइट। तो हमेशा जब भी हीट ट्रांसफर होगा वो कहां से कहां तक ट्रांसफर होता है? जो हॉटर ऑब्जेक्ट है वहां से कोल्डर ऑब्जेक्ट, और जो, अ, वार्मर ऑब्जेक्ट है वहां से लेस वार्मर ऑब्जेक्ट में ट्रांसफर होती है। मतलब अगर दो ऑब्जेक्ट रखी है, एक की अगर टेम्परेचर है 100 डिग्री, एक की अगर टेम्परेचर है 70 डिग्री, राइट, तो 100 डिग्री से 70 डिग्री की तरफ हीट का ट्रांसफर होगा। कब तक ये ट्रांसफर होगा? जब तक दोनों की टेम्परेचर जो है इक्वल ना हो जाए। ठीक है, दोनों की टेम्परेचर जो है इक्वल ना हो जाए। सपोज ऐसा हुआ कि दोनों 80 डिग्री सेल्सियस पे आ गए, ठीक है, दोनों 80 डिग्री सेल्सियस पे आ गए, अब कोई हीट ट्रांसफर नहीं होगा। ठीक है, तो हीट ट्रांसफर किस पे डिपेंड कर रहा है? टेम्परेचर के डिफरेंस पे डिपेंड कर रहा है। तो अभी हम टेम्परेचर को समझते हैं। तो बात करते हैं टेम्परेचर की। टेम्परेचर क्या बताती है, टेम्परेचर का यूज क्या है ये तो हमने समझा। यूज नहीं मतलब टेम्परेचर से हम हीट को रिलेट कर सकते हैं, ये हमने, हमें समझ में आ गई बात। अब टेम्परेचर क्या है? टेम्परेचर क्या है कि डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, कि एक ऑब्जेक्ट कितना हॉट या फिर कितना कोल्ड है, इस हॉटनेस और कोल्डनेस को मेजर करने वाले को हम कह रहे हैं क्या? टेम्परेचर। ठीक है, तो टेम्परेचर की जो एसआई यूनिट है वो क्या है? केल्विन है, केल्विन, राइट, जिसे हम कैपिटल के से लिखते हैं। ओके, तो इसकी एसआई यूनिट है केल्विन। बट आपने नॉर्मली भी सुना होगा कि टेम्परेचर जो मेजर कर रहे हैं, अगर मैं किसी ऑब्जेक्ट की टेम्परेचर मेजर कर रहा हूं तो मैं लिखता हूं डिग्री सेल्सियस, लाइक 40 डिग्री सेल्सियस। अगर जैसे कि मैंने पिछले वाला एग्जाम्पल ही दिया था कि दो ऑब्जेक्ट है, एक 100 डिग्री पे है सेल्सियस पे, एक 70 डिग्री सेल्सियस पे है, राइट। तो डिग्री सेल्सियस भी एक यूनिट हो है, वैसे ही डिग्री फारेनहाइट भी एक यूनिट है, ये तो हम जानते ही है, राइट। तो लेकिन जो एसआई यूनिट है इसकी, उसे हम लेते हैं क्या? केल्विन। ठीक है, <clears throat> अब ये है कि डिग्री सेल्सियस या डिग्री फारेनहाइट से हम केल्विन में चेंज कर सकते हैं या फिर वाइस वर्सा ऐसा कर सकते हैं। बट उससे पहले हम समझते हैं कि ये जो टेम्परेचर स्केल्स बनाई जाती है, राइट, जो थर्मोमीटर टेम्परेचर एक्चुअल में देखा जाए तो टेम्परेचर मेजर करने के लिए डिवाइसेस क्या-क्या है? थर्मोमीटर्स है, तो वो थर्मोमीटर्स कैसे हो सकते हैं? मरकरी वाले थर्मोमीटर्स होता है, mercury thermometers, then ideal gas thermometer, electrical resistance thermometer, इस तरह के थर्मोमीटर्स को यूज किया जाता है। ठीक है, अब ये थर्मोमीटर की जो रीडिंग है वो किस पे डिपेंड करती है या फिर वो उसका कैलिब्रेशन कैसे किया गया? तो उसका कैलिब्रेशन करने के लिए हमने यूज किया वाटर को at some perfect, at some, uh, like specified pressure, right. तो वाटर के बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट को देखा गया, ठीक है, वाटर के बॉइलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट को देखा गया, वहां से हमने कैलिब्रेशन करना स्टार्ट किया, ठीक है, कि कितना इसमें, uh, कौन सा कितना ज्यादा हीटेड है या फिर कितनी, अगर 100 डिग्री सेल्सियस है मतलब ये क्या है, बॉइलिंग पॉइंट, मतलब टेम्परेचर बहुत ज्यादा, 0 डिग्री सेल्सियस है मतलब ये है फ्रीजिंग पॉइंट, टेम्परेचर बहुत कम, ठीक है। इस तरह से हमने कैलिब्रेशन करना स्टार्ट किया। तो अब देखो जो सेल्सियस का स्केल बना वो कुछ इस तरह से बना कि 0 डिग्री सेल्सियस, इसे हम लिखे रहे क्या, water freezes, water boils at 100 degree Celsius, ठीक है। ये दो हमने पॉइंट लिए, स्पेसिफिक पॉइंट लिए, क्यों लिए? ताकि हम इससे बाकी के यूनिट्स में, बाकी के जो, आ, केल्विन हम अगर, आ, स्केल यूज कर रहे हैं या फिर फारेनहाइट स्केल यूज कर रहे हैं, इसमें कन्वर्शन में इजी हो, ठीक है। मतलब देखो जो अगर 100 डिग्री सेल्सियस में यह बॉयल हो रही है तो वही टेम्परेचर केल्विन स्केल में क्या दिखा रही है, 373 केल्विन, राइट। और फ़ारेनहाइट स्केल में क्या दिखा रही है, 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। अगर 0 डिग्री सेल्सियस जो है वाटर की फ्रीजिंग पॉइंट है, तो अगर केल्विन स्केल में मैं फ्रीजिंग पॉइंट देखूँ तो दैट इज 273 केल्विन एंड फ़ारेनहाइट में 32, अ, डिग्री फ़ारेनहाइट। ओके, वैसे ही अगर 0 केल्विन होता है, इसे कहा जाता है एब्सोल्यूट जीरो। एब्सोल्यूट जीरो मतलब जब केल्विन स्केल जीरो शो करता है, जीरो केल्विन टेम्परेचर, ठीक है। एब्सोल्यूट जीरो पे क्या होता है कि ये जीरो केल्विन है और सेल्सियस जो है सेल्सियस स्केल में वो आएगी कितनी, minus two seventy three degree Celsius. Okay, Fahrenheit में minus four fifty nine degree Fahrenheit. ये हमें समझ में आया। अब देखो ये जो कन्वर्शन लिखा है आपको तो पता चल रहा है केल्विन स्केल और सेल्सियस स्केल में कि 273 को मैं अगर सेल्सियस में रीडिंग लूं फिर उसमें 273 ऐड करूं तो मुझे केल्विन स्केल की रीडिंग मिल जाएगी, राइट। अब देखते हैं ऐसे कुछ तीन फॉर्मूलाज बनाए गए हैं जिससे आप सेल्सियस से फ़ारेनहाइट या फ़ारेनहाइट से केल्विन या फिर केल्विन से सेल्सियस आप कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। देखते हैं वो फॉर्मूलाज क्या-क्या है। देखो ये है कुछ फॉर्मूला, पहले मैं ये रब कर देता हूं, ठीक है, आई मीन इरेज कर देता हूं। ओके, तो देखो फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट से डिग्री सेल्सियस, मतलब डिग्री सेल्सियस से डिग्री फ़ारेनहाइट कैसे चेंज करोगे? अगर आपको सेल्सियस में पता है टेम्परेचर क्या है तो फ़ारेनहाइट में कितनी होगी, तो कुछ भी नहीं करना है, degree Celsius into nine by five plus thirty two, ये है फॉर्मूला। तो आपको डिग्री सेल्सियस में जो आपकी टेम्परेचर आई उसको पुट करना है, राइट, और इसको इक्वेट करना है तो आपको मिल जाएगी क्या, डिग्री फ़ारेनहाइट में। बात करते हैं केल्विन की, तो सिंपली बात है अगर degree Celsius equals to K minus two seventy three point one five. देखो जनरली हम 273 लिखते हैं जब प्रॉब्लम सॉल्विंग करते हैं, बट आइडियली क्या होता है वो 273.15 होती है। ओके, तो जब आपको 273.15 लेना होगा तो आपके बुक में या फिर क्वेश्चन में मेंशन्ड होगा कि use kelvin K equals to two seventy five one, uh, like, uh, two seventy three point one five, ठीक है। देखो ये हो गई क्या, सेल्सियस से केल्विन में कन्वर्ट या फिर केल्विन से सेल्सियस, मतलब केल्विन में कैसे हो जाए, केल-, डिग्री सेल्सियस प्लस 273.15, ठीक है। वैसे इसको भी आप लिख सकते हो। बाकी बात आती है केल्विन और फ़ारेनहाइट में, तो केल्विन क्या हो जाएगी, डिग्री फ़ारेनहाइट प्लस 459.67 into five by five by nine, ठीक है। वैसे इसको आप फ़ारेनहाइट से केल्विन में भी चेंज कर सकते हो। तो ये थे कुछ तीन फॉर्मूलाज, राइट। इससे बेस्ड जो भी क्वेश्चन पूछे जाएँगे बहुत ही इजी क्वेश्चंस हो गए, क्योंकि बस आपको एक डिग्री, सॉरी, एक टेम्परेचर स्केल की रीडिंग से दूसरे टेम्परेचर स्केल की रीडिंग में आपको चेंज करना होगा, ठीक है। तो ये थे तीन टेम्परेचर स्केल जिसके ऑब्वियसली तीनों ही सेम हीट को या फिर हीट के, जो भी है राइज इन टेम्परेचर को, राइज इन हीट को हम डिटेक्ट कर सकते हैं by using this temperature scales. Next topic है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस चैप्टर का जो टॉपिक है वो क्या है, Thermal expansion, right. Thermal expansion के बारे में थोड़ा सा हमने पढ़ा था जब मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स पढ़ रहे थे। तो Thermal Expansion से ये दिमाग में आता है कि हीट के कारण या फिर जो Temperature इंक्रीज होने के कारण बॉडी के डायमेंशंस में कुछ चेंज आती है, that is called Thermal Expansion, ठीक है। तो हर एक सॉलिड में ये देखा गया है, राइट, कि जब उसे हीट किया जाए तो वो एक्सपैंड होती है और जब उसे कूल किया जा रहा है तो वो कॉन्ट्रैक्ट होती है, राइट। यहाँ पे हम जनरली फोकस करेंगे Expansion में, ठीक है। तो बहुत सारे सॉलिड्स में ऐसा देखा गया है कि क्या हीट करने पे बहुत क्या हर एक सॉलिड में ये है कि हीट करने पे वो एक्सपैंड करती है। अच्छा, ये Expansion क्यों होता है? तो देखो, जैसे वही फर्स्ट वाले टॉपिक हीट पढ़ रहे थे, तो हीट हमने दिया या फिर उसकी टेम्परेचर को हमने इंक्रीज किया तो क्या हुई, उसके जो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स है उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुई, काइनेटिक एनर्जी वाइब्रेशन, वाइब्रेशन हो रही है। अगर ये काइनेटिक मॉलिक्यूल की अगर वाइब्रेशन हो रही है तो ये ऊपर नीचे ऐसे ऐसे वाइब्रेशन हो रही है। अब जब इसकी हीट को हम इंक्रीज करते हैं तो इसके एम्पलीट्यूड ऑफ वाइब्रेशन इंक्रीज हो जाती है, right, amplitude of vibration increase हो जाती है। तो इसी के रीजन क्या होता है कि कभी अगर आप ऐसा कुछ एक शेप हो, राइट, अच्छा इस शेप्स पे बाद में आते, पहले ये बताता हूं कि कुछ डायमेंशन में चेंज आती है, ठीक है, डायमेंशन इंक्रीज होती है। अब ये डायमेंशन किस पे डिपेंड कर रहा है, तीन फैक्टर्स है। एक है तीन फैक्टर्स नहीं, मतलब तीन टाइप्स के Expansion देखे जा सकते हैं। एक है क्या लीनियर Expansion, दूसरा है एक एरिया Expansion एंड तीसरा है वॉल्यूमेट्रिक और वॉल्यूम Expansion, ठीक है। लीनियर Expansion क्या है, the increase in length of solid on heating. अगर कुछ एक सॉलिड है जो कि कुछ इस शेप में है, एक रॉड के शेप में है, तो जब इसे हम हीट करेंगे, सपोज करते हैं कि ये टी वन टेम्परेचर पे है, फिर हमने इसे, इसकी क्या है, इसकी हीट बढ़ाई, राइट, मतलब डेल्टा टी, डेल्टा टी इसमें हीट बढ़ाई, अब इसकी टेम्परेचर हो गई टी टू। डेल्टा टी क्या है, change in heat, that is T two minus T one, increased heat minus original heat, इतना टेम्परेचर हमने इंक्रीज किया। तो हम क्या देख सकते हैं, अगर ये लेंथ एल की थी राइट। तो अब इसकी लेंथ जो है वो डेल्टा एल बढ़ गई है। क्या हो गई है? डेल्टा एल इंक्रीज हो गई है। ओके, ये हम देख सकते हैं कि इसकी लेंथ जो है डेल्टा एल इंक्रीज हो गई है, ठीक है। तो ये जो इंक्रीज इन लेंथ है वो किस पे डिपेंड करती है? Delta L is delta L is dependent on, इसकी ओरिजिनल लेंथ पे डिपेंड करती है, साथ ही साथ चेंज इन टेम्परेचर पे डिपेंड करती है। तो डेल्टा एल को हम इस तरह से लिख सकते हैं, ये प्रोपोर्शनलिटी के साइन है, equals to alpha L delta T, जहां पे ये अल्फा को हम क्या कहते हैं? Coefficient of linear expansion, coefficient of linear expansion. Okay, अब देखो कोफिशिएंट ऑफ लीनियर Expansion को अगर मैं लिखूं alpha equals to delta L by capital L लिख रहा हूं, ओके, एल डेल्टा टी। तो कोफिशिएंट ऑफ Expansion को अगर मैं न्यूम-, अगर मैं, अ, बताना चाहूं कि ये कौन सी फिजिकल क्वांटिटी, तो मैं लिख सकता हूं कि this is the change in length per unit original length पर डिग्री सेल्सियस। डिग्री सेल्सियस मतलब चेंज इन टेम्परेचर, ठीक है। तो सिंपली मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं, that is change in length per unit original length पर डिग्री सेल्सियस। ओके, अब देखो डेल्टा एल क्या होगी। अगर पहले इसकी हाइट थी एल वन, सपोज करते हैं कि पहले इसकी हाइट थी एल वन, अब इसकी हाइट क्या हो गई, टोटल हाइट, पूरी की पूरी हाइट हो गई एल टू। तो डेल्टा एल क्या है, change in length, that is L two minus L one, ठीक है। और क्या है, एल टू कब है, जब टेम्परेचर टी टू है तब इसकी लेंथ क्या है, एल टू, ठीक है, equals to alpha right into original length into delta T क्या है, T two minus T one. So equals to alpha L T two minus T one, ठीक है। समझ में आ गई बात कि क्या होती है कोफिशिएंट ऑफ लीनियर Expansion. ओके, अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं एरिया Expansion को। तो एरिया Expansion कब हम देख सकते हैं, जब एक कुछ इस तरह की शेप है, एक शीट टाइप का शेप हो, ठीक है, कोई सॉलिड है वो जो कि एक शीट के फॉर्म में है, एक मेटेलिक शीट या फिर कुछ भी आप मान लो, तो उस केस में क्या हो रही है, उस केस में क्या हो रही है, the increase in surface area of the solid on heating is called एरिया Expansion. मतलब जब इस तरह के शेप्स को हीट किया जाता है तो इसकी लेंथ नहीं, साथ ही साथ इसकी ब्रेथ भी इंक्रीज होती है, मतलब ओवरऑल एरिया इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, ये देखो पहले इसकी एरिया अगर थी ए वन तो अब इसकी एरिया क्या हो गई, इंक्रीज हो गई ए टू, मतलब डेल्टा ए एरिया इसमें इंक्रीज हुई। तो इसे हम क्या कहते हैं, एरिया Expansion. ठीक है, तो एरिया Expansion जो होगी वो किस पे डिपेंड करेगी उसको हम देखते हैं। तो कोफिशिएंट ऑफ एरिया Expansion क्या होती है? अच्छा, कोफिशिएंट ऑफ एरिया Expansion से पहले देखो बहुत सारे बुक्स में कभी-कभी ए भी लिखा जाता है या फिर कहीं-कहीं पे एस भी लिखा जाता है, क्योंकि सरफेस एरिया इंक्रीज हो रही है तो हम एस भी लिख सकते हैं। तो अगर मैं बात करता हूं कि सरफेस एरिया यानी कि एरिया Expansion के केस में, तो सपोज करते हैं इसकी एरिया पहले एस वन थी, अब इसकी सरफेस एरिया हो गई एस टू, मतलब इसमें डेल्टा एस का चेंज आया है, डेल्टा एस का सरफेस एरिया चेंज आया। तो डेल्टा एस क्या है, that is S two minus S one. ठीक है, और डेल्टा टी क्या है, वही T two minus T one, मतलब टी टू टेम्परेचर कब थी, कब हुई, जब हमने इसमें डेल्टा टी इंक्रीज किया, और पहले इसकी टेम्परेचर थी टी वन, अब इसकी टेम्परेचर हो गई टी टू। ठीक है, अब देखो जो ये इंक्रीज इन टेम्परेचर है या फिर इंक्रीज इन सरफेस एरिया जो है डेल्टा एस, ये किस चीज पे डिपेंड करती है, it is directly proportional to the original area, original surface area S and delta T, just like linear expansion. But इस केस में हम क्या कर रहे हैं, delta S equals to beta S delta T. अब बीटा क्या है, coefficient of area Expansion, coefficient of area Expansion, जिसे हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, beta S equals to delta S by S delta T. ठीक है, ये और अल्फा के केस में क्या था, delta L by L delta T. ठीक है, सिमिलरली वॉल्यूम का अगर मैं केस देखूं कि अगर V वॉल्यूम से V1 वॉल्यूम से V2 वॉल्यूम हो गई, मतलब जब वॉल्यूम का केस कब होता है, जब कुछ इस तरह का सब्सटेंस हो या फिर इस तरह का सॉलिड जो कि एक क्लोज्ड शेप या फिर एक थ्री डी शेप में हो सके। थ्री डी शेप का मतलब है क्यूब हो गया, स्फेयर हो गया, क्यूबॉइड हो गया, इस तरह के अगर शेप्स में या इस तरह का अगर कोई सॉलिड हो तो इसको जब हम हीट करेंगे तो इसकी ओवरऑल तीनों डायमेंशन में इसकी जो Expansion है वो तीनों डायमेंशन में होगी, मतलब लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों डायमेंशन में इसकी Expansion होगी। तो इसीलिए हम इसे कहते हैं क्या, वॉल्यूम Expansion, मतलब इसकी वॉल्यूम ही इंक्रीज हो रही है।
ठीक है, वॉल्यूम इंक्रीज। अच्छा, वॉल्यूम इंक्रीज होने का ये मतलब नहीं है कि इसकी मास इंक्रीज हो गई, ठीक है। तो अगर मैं टेम्परेचर T1 पे इसकी मास है m, तो इसकी मैं इंक्रीज करके अगर T2 टेम्परेचर पे करूं तो भी इसकी मास उतनी ही रहेगी आइडियली, राइट, तो भी उसकी मास इतनी ही रहेगी। ओके, तो इस केस में क्या लिखते हैं, अगर डेल्टा वी चेंज है, डेल्टा वी चेंज है वॉल्यूम, तो वो किस पे डिपेंड करती है, original volume and delta T पे। तो इसमें हम लेते हैं coefficient of volumetric expansion, that is gamma. So gamma V delta T, ठीक है, गामा वी डेल्टा टी। तो गामा को हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, gamma that is coefficient of volumetric expansion, that is delta, sorry, delta V by V delta T, ठीक है। ये क्या आ गया, coefficient of volumetric expansion. Okay, अब ये जो अल्फा बीटा गामा है that is coefficient of linear expansion, area expansion and volume expansion, इनके बीच में रिलेशन क्या हो सकती है उसको मैं दिखाता हूं कि सपोज ये है अल्फा, सो अल्फा और बीटा के बीच का रिलेशन है alpha equals to beta by two, and alpha और गामा के बीच का relation alpha equals to gamma by three. So हम सिंपली लिख सकते हैं alpha equals to alpha equals to beta and three alpha equals to gamma, ठीक है, two alpha equals to beta, three alpha equals to gamma. तो अगर मैं इस पे थ्री मल्टीप्लाई करूं दोनों तरफ तो ये क्या हो जाएगा, six alpha equals to three beta, ठीक है, six alpha equals to three beta. और इसमें अगर मैं टू मल्टीप्लाई करूं, मतलब दोनों इक्वेशन को मैं सेम कर रहा हूं, इस पे भी मैं टू मल्टीप्लाई कर रहा हूं और इसमें भी मैं टू मल्टीप्लाई कर रहा हूं, तो मेरा इक्वेशन जो है वो कुछ इस तरह से आएगा, that is six alpha equals to two beta and two multiply करूंगा तो six alpha equals to two gamma. अब ये दो क्वांटिटी इक्वल हो गई, सिक्स अल्फा सिक्स अल्फा, तो अब मैं इस तरह से लिख सकता हूं six alpha equals to two beta, not three, sorry sorry यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई करना है ना, ये दैट्स द मिस्टेक, ठीक है। यहाँ पे थ्री मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे टू मल्टीप्लाई किया, क्यों? क्योंकि इस तरफ के क्वांटिटी को इक्वल करना था। तो यहाँ पे हो गई क्या थ्री बीटा, यहाँ पे two gamma, right, two gamma. Okay, so three beta equals to two gamma, ठीक है। तो ये है इनके बीच का रिलेशन, सिक्स अल्फा इक्वल्स टू, और ये तो है रिलेशन। ओके, तो इन दोनों रिलेशन से कुछ कुछ क्वेश्चंस कभी-कभी पूछे जा सकते हैं कि अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है जिसकी लीनियर Expansion दी गई है और उसकी सरफेस एरिया में क्या Expansion हो रही है, तो वो आप कैसे निकालोगे? तो पहले उसके लिए आपको कोफिशिएंट निकालना पड़ेगा। कोफिशिएंट का रिलेशन ये है, राइट। तो कोफिशिएंट निकाल लोगे तो आपको कितना Expansion हुआ वो भी पता चल जाएगा। ओके, बात करते हैं Expansion इन Liquids के केस में। तो लिक्विड के केस में Expansion को हम कैसे समझेंगे? इससे पहले हमने समझा है कि सॉलिड के केस में कैसे Expansion हो रही थी, उसकी डायमेंशन कैसे चेंज हो रही थी, राइट। उसमें हमने देखा कि एक लीनियर Expansion हो रहा था जहां पे उसकी लेंथ इंक्रीज हो रही थी, एक हो रहा था एरिया Expansion जहां पे सॉलिड अगर शेप है किसी शीट में, राइट, तो उसकी सरफेस एरिया इंक्रीज हो रही है। और क्या था, एक अगर क्यूब या क्यूबॉइड या फिर कुछ इस तरह का थ्री डी शेप्स हो, स्फेयर हो, तो उस केस में क्या हो रहा था कि वॉल्यूमेट्रिक Expansion हो रहा था, ठीक है। तो तीन हम Expansion के टाइप्स पढ़े थे, बट लिक्विड के केस में क्या होगा, क्या, क्या Expansion इसमें होगा? लिक्विड की कोई डेफिनेट शेप या फिर डेफिनेट साइज नहीं है, तो इसके लीनियर या फिर सरफेस एरिया वाले Expansion की बात करने का कोई पॉइंट ही नहीं बनता है। तो हम किसकी बात करेंगे, हम इसके Expansion तो होगी, लिक्विड को हीट करेंगे Expansion तो होगी, तो किस चीज में Expansion होगी, इसके वॉल्यूम में चेंज आएगा। किस में चेंज आएगा, वॉल्यूम में चेंज आएगा, यानी कि सिर्फ वॉल्यूमेट्रिक Expansion होगी। तो हम यहाँ पे कंसीडर करेंगे कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक Expansion को, जिसे हम कहते हैं गामा से। अब देखो एक और इंटरेस्टिंग बात आ रही है जो कि दिमाग में आनी चाहिए कि अगर मैं लिक्विड को हीट करूं, कैसे हीट कर सकता हूं? डायरेक्टली किसी लिक्विड को मैं टेम्परेचर या फिर हीट सोर्स के नीचे तो नहीं रख सकता हूं, मुझे उसके लिए चाहिए क्या, एक कंटेनर। क्या चाहिए, एक कंटेनर, जो कि सॉलिड के केस में ऐसा नहीं था। सॉलिड को हम डायरेक्टली हीट कर सकते हैं, बट लिक्विड शेप नहीं है, साइज नहीं है, तो किसी कंटेनर में स्टोर करना पड़ेगा, राइट, ताकि उसकी शेप और साइज ले ले और फिर हम उसे हीट करें। तो उस हीट के चक्कर में, मतलब उस हीट करने के लिए क्या हो रहा है कि ये कंटेनर जो है सॉलिड कंटेनर, ये भी हीट हो रही है, मतलब अगर ये हीट हो रही है तो इसका भी Expansion हो रहा है, साथ ही साथ लिक्विड का भी Expansion हो रहा है, ठीक है। तो इस केस में हम क्या करते हैं, इस केस में हम क्या करते हैं, दो तरह के Expansion को समझते हैं। एक होता है क्या, रियल Expansion, एक होता है क्या, अपेरेंट Expansion। रियल Expansion क्या बोलते हैं, रियल मतलब जो एक्चुअल का Expansion हो रहा है उसमें सिर्फ लिक्विड का Expansion हम कंसीडर करते हैं। मतलब अगर मैं कंसीडर करूं कि नो Expansion of solid container, तो ये मैं क्या पढ़ूँगा, रियल Expansion, ठीक है। और अगर मैं ऐसा कंसीडर ना करूँ कि कंसीडरिंग जो एक्चुअल में हो रहा है, एक्चुअल में क्या हो रहा है, सॉलिड प्लस लिक्विड, राइट, दोनों का Expansion हो रहा है, इसे हम कहेंगे क्या, अपैरेंट Expansion, ठीक है। रियल Expansion का जो कोफिशिएंट होगा उसे हम लिखते हैं gamma R, that is coefficient of real volume Expansion, and इसे हम लिखते हैं gamma A, coefficient of apparent volume Expansion, ठीक है। अब देखो coefficient of friction, coefficient of Expansion को हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, दैट इज द, अगर रियल Expansion को मैं डिफाइन कर रहा हूं, कोफिशिएंट को कैसे लिख सकते हैं, it is defined as the real increase in volume of the liquid per unit original volume पर डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो इसकी, आ, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, real increase in volume by original volume पर डिग्री सेल्सियस, यानी कि चेंज इन Temperature जो भी डेल्टा टी। सिमिलरली इसको भी मैं वैसे लिख सकता हूं कि apparent increase by original volume to delta T. अब बात करते हैं Anomalous expansion of water की। लिक्विड के केस में Expansion ऑफ हमने क्या पढ़ा था, वॉल्यूमेट्रिक Expansion पढ़ा था, लेकिन लिक्विड का एक वाटर भी तो लिक्विड है, बट इसमें Anomalous ऐसा क्या है? इसमें ऐसा देखा गया एक्सपेरिमेंटली कि जब हम लिक्विड आइडियली क्या होना चाहिए, वाटर को एक्सपैंड जब हम हीट करें या फिर इस पे जब हीट सप्लाई दे रहे हैं, इसकी Temperature को बढ़ा रहे हैं, तो इसमें Expansion होना चाहिए इसके वॉल्यूम में, राइट। बट ऐसा हो रहा है कि अगर एक वाटर जो कि सपोज करते हम जीरो डिग्री सेल्सियस पे है, राइट, किस पे है, अगर ये डिग्री सेल्सियस है और ये इसकी वॉल्यूम है, राइट, इसकी वॉल्यूम है, तो सपोज करते एक लीटर हमने लिया है, राइट, या फिर वन केजी ऑफ वाटर अगर मैं लिखा कि यहाँ पे वन केजी ऑफ वाटर है, तो डिग्री सेल्सियस मतलब अगर जीरो डिग्री सेल्सियस में इतनी इसकी वॉल्यूम है, राइट, क्या है, इतनी इसकी वॉल्यूम है, राइट। अब जब हम जीरो से टेम्परेचर इसकी बढ़ाएँगे तो क्या होगा, 1 2 3 4 5 6 डिग्री सेल्सियस, राइट। 0 डिग्री सेल्सियस यानी कि इसकी आ गई क्या, फ्रीजिंग पॉइंट। इसके बाद अगर मैं इसकी टेम्परेचर को इंक्रीज करूँ 1 2 3 4, तो क्या होनी चाहिए, आइडियली क्या होनी चाहिए, इसकी वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज होनी चाहिए। बट ऐसा देखा गया कि वाटर के केस में क्या होता है, 0 से 4 डिग्री सेल्सियस तक जब तक जाता है तो मतलब 0 से 4 जाना मतलब इंक्रीज ही हो रहा है ना, बट इसको 4 डिग्री सेल्सियस तक इसकी वॉल्यूम जो है वो डिक्रीज हो रही है। क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। मतलब ये जस्ट लिक्विड के बिहेवियर के या फिर ये पूरा जो बिहेवियर है हीट का, Expansion का, इसके बिहेवियर के जस्ट ऑपोजिट है। और फिर से अगर 4 डिग्री से सेल्सियस से अगर हम फर्दर इसे और हीट करूँ तो फिर से ये सेम शो कर रहा है, मतलब इसकी इंक्रीज हो रही है क्या, वॉल्यूम। ठीक है, मतलब 0 से 4 डिग्री सेल्सियस में ये Anomalous बिहेवियर शो कर रहा है, मतलब उल्टा बिहेवियर शो कर रहा है, तो इसे ही कहते हैं Anomalous expansion of water. ठीक है, तो आप देखो at temperature above 4 degree Celsius when water is heated is expands as expected, okay, but however as the temperature of water decreases below 4 degree Celsius, right, it starts to contract, it reaches the maximum density at approximately 4 degree Celsius. ठीक है, अब देखो मैक्सिमम डेंसिटी की बात आ रही है, ये है सपोज करते 4 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो डेंसिटी जो है वो भी टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, राइट, किस पे डिपेंड कर रही है, टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, और किस पे डिपेंड करती, वो तो वॉल्यूम पे डिपेंड करती है, मास पर यूनिट वॉल्यूम ही तो, अ, डेंसिटी होती है। ठीक है, अब जब, अ, वॉल्यूम डिपेंड कर रही है किस पे, टेम्परेचर पे, तो टेम्परेचर और डेंसिटी भी डिपेंडेंट है। ठीक है, वैसे ही वाटर के केस में देखा गया है कि वाटर की जो मैक्सिमम डेंसिटी होती है वो 4 डिग्री सेल्सियस में होती है। ठीक है, इसका उल्टा भी जो अगर वाइस वर्सा भी मैं करूँगा तो भी करेक्ट है। अगर मैं कोई एक टेम्परेचर पे जहाँ पे इसकी बहुत ज्यादा वॉल्यूम है, अब मैं क्या कर रहा हूँ, टेम्परेचर घटाना स्टार्ट करता हूँ, तो 4 डिग्री सेल्सियस तक क्या होगी, इसकी टेम्परेचर जो है एकदम एज एक्सपेक्टेड कॉन्ट्रैक्ट होगी, राइट, क्योंकि टेम्परेचर घटा रहा हूँ, इसकी वॉल्यूम, सॉरी वॉल्यूम जो है वो एज एक्सपेक्टेड कॉन्ट्रैक्ट होगी। अब 4 डिग्री सेल्सियस के बाद और मैं कम करूँगा तो कॉन्ट्रैक्ट होने के जगह इसकी वॉल्यूम एक्सपेंड होगी। ठीक है, यही Anomalous behaviour of water. ठीक है, तो बात कर लेते हैं एक बार डेंसिटी की। तो डेंसिटी क्या है, density is inversely proportional to volume. ठीक है, और वॉल्यूम क्या है, volume is inversely proportional to temperature, right. मतलब अगर मैं टेम्परेचर बढ़ाऊँगा, सॉरी Volume is directly proportional to temperature. तो अगर मैं टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा हूं तो वॉल्यूम क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, और अगर वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है तो डेंसिटी क्या है, डिक्रीज हो रही है। ठीक है, so this is the, uh, like relation of volume and, uh, sorry temperature and density. ठीक है, Expansion of Gases. तो जैसे ही लिक्विड का Expansion हो रहा है, सॉलिड का Expansion हो रहा है, गैस का भी Expansion होगा। किसमें Expansion होगा? इसके वॉल्यूम में Expansion होगा। ठीक है, so at an ordinary temperature the gas expands more than solids and liquid, यानी कि सॉलिड या फिर लिक्विड से ज्यादा एक्सपेंड होती है। क्यों? क्योंकि वही, इस पे भी वही कंसेप्ट आ जाता है कि मॉलिक्यूल्स का। तो जो सॉलिड है वहां पे सारे मॉलिक्यूल्स जो है, सारे पार्टिकल्स बहुत क्लोजली पैक्ड है, राइट। लिक्विड्स में उसके, उनके बीच में थोड़ा सा स्पेस है, राइट, ताकि वो, इसलिए उनकी, अ, शेप साइज नहीं है, राइट। और अगर बात करते हैं गैस के बीच में, तो उनके जो मॉलिक्यूल्स है वो बहुत ही दूर है, राइट। एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से काफी डिस्टेंस पे है, राइट। तो उनकी काइनेटिक एनर्जी हमेशा ज्यादा रहती है, फिर भी अगर उसे हीट करो तो और ज्यादा हो जाएगी और ज्यादा एक्सपेंड करेगी। तो इसीलिए सॉलिड के Expansion से, लिक्विड के Expansion से गैस का Expansion होगा वो बहुत ही ज्यादा होगा। ठीक है, the coefficient of volumetric expansion is relatively independent of temperature for solids and liquids, but it dependent of temperature for gases. मतलब रिलेटिवली इंडिपेंडेंट। अगर मैं टेम्परेचर और, अ, volume expansion, coefficient of volume expansion की बात करूं, कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम Expansion क्या है, अ, गामा, और टेम्परेचर की बात करूं तो टेम्परेचर से कैसे रिलेटेड था, ऐसे रिलेटेड था। तो अगर सॉलिड के केस में या फिर लिक्विड के केस में कंसीडर कर रहा हूं और गैस के केस में कंसीडर कर रहा हूं, तो गैस में बहुत ज्यादा डिफरेंस है सॉलिड और लिक्विड के केस में। सॉलिड और लिक्विड के केस में हम उसे, अगर मैं गैस का केस का बताऊं तो इसको देख के आपको लगेगा कि जो सॉलिड और लिक्विड का केस में उसमें तो ये बहुत ही नेग्लिजिबल चेंज है, राइट। उसमें टेम्परेचर के साथ कोफिशिएंट, अ, ऑफ वॉल्यूमेट्रिक Expansion जो चेंज हो रही है वो बहुत ही नेग्लिजिबल है as compare to the, uh, gases. Okay, तो इतना हमें समझ में आ रहा है कि गैस के केस में Expansion जो है वो ज्यादा होगी। ठीक है, अब देखो गैस का जो आइडियल गैस लॉ है वो क्या कहता है, P V equals to N R T. P क्या है प्रेशर, वी क्या है वॉल्यूम, एन क्या है नंबर ऑफ मोल्स, और आर क्या है, this is ideal gas constant and T is the temperature change. ठीक है, अगर मैं इफ पी यानी कि प्रेशर इज कांस्टेंट, अगर ऐसा कांस्टेंट हो तो क्या होना चाहिए, ये देखो आइडियल गैस कांस्टेंट, ये हमेशा कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, तो जो चेंज होगी वो किसमें होगी, वी एंड टी में।
तो pressure constant, V is proportional to T, तो इसको हम लिख सकते हैं delta V by V
equals to delta T by T, ठीक है। तो यहाँ से मैं अगर वन बाई टी को निकालूं तो कैसे लिख पाऊंगा, delta V by V equals to delta T by T, ये प्रोपोर्शनलिटी से हमने लिखा है। अब अगर यहाँ से वन बाई टी को निकालूं तो मैं सिंपली यहाँ पे लिख सकता हूँ one by T equals to delta V by V delta T, और ये वन बाई टी को हम लिखते हैं, ये क्या है देखो delta V by V delta T, that is gamma. Gamma क्या है, coefficient of volumetric expansion of gas, ठीक है। Student, thermal properties of matter का फर्स्ट पार्ट का कंसेप्ट अराउंड यहाँ पे खत्म होता है। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप LearnoHub के साथ बने रहिए, क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है। So thanks for being here and have a great day.